Audio Jungle.
Hello friends, मैं फरीदा, आप देख रहे हैं समाज की खबरें हिंदी टीवी न्यूज़। आइए देखते हैं आज की बड़ी खबरें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं फरीदा, आप देख रहे हैं समाची खबरें हिंदी टीवी न्यूज़। बड़ी खबर आ रही है, यूपी के मौलानाओं ने एक नया फरमान जारी किया है। ये फरमान कमेटी के मौलानाओं ने जारी किया है। उन्होंने अपने ऐलान को लेकर कहा कि अगर किसी भी बारात में डीजे साउंड नज़र आया तो वो निकाह नहीं पढ़ाएंगे। यही नहीं, अगर ऐलान को किसी के ज़रिए माना नहीं गया तो उसके और उसके परिवार वालों के जनाजे में भी शामिल नहीं होंगे। इस फरमान के बाद मुस्लिम तबके ने मौलानाओं की जम की तारीफ़ की। फरमान में शादी तकरीब में गाना बजाना और नाच गाने पर पाबंदी है। इस फरमान को लेकर कमेटी के मौलानाओं ने मिलकर जारी किया। उनका कहना है कि इस्लाम ने निकाह को आसान बनाया गया है। लोग लाखों रुपए सिर्फ शादी में डीजे बजाने पर खर्च करते हैं, शादी को महंगा बना रहे हैं। इस्लाम में नाच गाने पर कोई तसव्वुर नहीं है, ये सरासर हराम है और ये गैर इस्लामिक तरीका है। दोस्तों, अगर ये फरमान सभी स्टेट में जारी हो जाए तो हर मुस्लिम धर्म में गरीब बच्चों की शादी आसान हो सकती है। क्या आप भी एक पत्रकार हैं या शुरू करना चाहते हैं अपना करियर मीडिया फील्ड में? क्या आप में जुनून है समस्याओं को उजागर करने का? क्या आप में जज्बा है लोगों को न्याय दिलाने का? तो आज ही जुड़िए देश के तेज़ी से बढ़ते news network right to information Samaj ki Khabrein news agency के साथ। राइट टू इन्फॉर्मेशन समाज की खबरें न्यूज़ एजेंसी एक नेशनल हिंदी चैनल है। हमारे टीम में सौ से ज़्यादा रिपोर्टर्स काम कर रहे हैं। आप भी जुड़िए राइट टू इन्फॉर्मेशन समाज की खबरें न्यूज़ एजेंसी के साथ और बनाइए पत्रकारिता में अपना सफल करियर।